दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया के सबसे पुराने व्रक्ष की उम्र क्या है? क्या आपको पता है कि कॉक्रोच और डाइनोसौर में से पहले पृत्वी पर कौन जन्मा था? अगर मैं आप से कहूं कि आपके सेर में बालो की संख्या क्या है? तो क्या आप हमें इन सबी सवालों के जवाब दे पाएंगे नमश्कार दोस्तों इबाफ फिर से स्वागत है आपका नौलिज कोट्स कलाब में आज किस वीडियो में हम इनी सवालों पर चाचा करेंगे दोस्तों क्या आप दुनिया की सबसे पुरारे व्रक्ष की उम्र का अंदाजा लगा सकते हैं स्वीडिन में होगे औल दिजिक को नाम किस व्रक्ष की उम्र 100 या 200 साल नहीं है बल्कि ये 9500 साल पुराना है और इस रक्ष को भूमी ज्यानी कुललमन द्वारा खोचा गया है क्या आपको पता है कि कौकरुच और डाइनसौर में से पहले पृत्वी पर कौन जन्मा था कौकरुच जो कि हम आम तोर पर अपने घरों में देखते हैं इनका इतिहास मनुष ही नहीं बल्कि डाइनसौर से भी पुराना माना जाता है कौकर डाइनसौर से लगबग 12 करोड वर्ष पूर पृत्वी पर जन्मे थे ये वर्ष कितने अधिक हैं इस बात का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि मनुष का संपूर ग्यात इतिहास मात्र कुछ लाख वर्ष का ही है कैंडी क्रश नामा गेम आपने खेली हो ये ना खेली हो लेकिन आपने इसका नाम अवश्य सुना होगा फेस्बुक पर इस गेम के आने वाले निवेतन से लगपक सभी फेस्बुक उपयोग करता परेशान रहते हैं लेकिन आपको ये जानकर हैरामी होगी कि वर्तमान में कैंडी क्रश खेलने वालों की संख्या कनाडा की कुल जन संख्या से भी ज्यादा है क्या आपको चीते की रफ्तार का अंदाजा है चीता के बारे में रोचक यह है कि वे रफ्तार बहुत तेजी से पकड़ता है अगर वे खड़ा है तो उसकी रफ्तार शून ने है लेकिन मात्र तीन सेकिंड के समय में चीता साथ मिल प्रतिगंटे की रफटार पकड सकता है औसत पाहन चीते से तेज दोड सकते हैं लेकिन उन्हें ये रफटार पकडने में चीते से ज़्यादा समय लगेगा क्या आपको पता है कि आपके सिर में बालों की संख्या क्या है? आहम तोर पर कहावते बनाई जाती हैं कि सिर के बाल और अंतरिक्ष्क में तारों के ओ गिनना नामुम्किन है लेकिन ऐसा नहीं है तारों को गिनना भले ही नामुम्किन हो बालों को गिनना मुम्किन है यदि आप छड़ रहे बालों के समस्य से परेशान नहीं है तो आपके सिर में करीब पिचासी हजार से लेकर डीर लाक बाल है यदि आपको संदे है तो आप बेशक इन्हें गिन सकते हैं दोस्तों अगर आपको ये वीडियो नॉलिजिबल लगा है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना बोलें